स्वागत है आप सभी का इक बार फिर हमारे चैनल RS Final Destination में जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारी Current Affairs की सीरीज चल रही है और उसी कड़ी में हम आज आपकी समक्ष लेकर उपस्थित हुए है Sports Prize खेल पुरुसकार जिसमें से बहुत सारे questions पूछे जाते हैं और हर exams में इसमें हर तरीके की questions आते हैं तो आज सबसे पहले जो हम देखने वाले हैं चुकि World Cup का season है World Cup चल भी रहा है तो सबसे पहले हम World Cup की बात करते हैं तो जो ICC World Cup है सबसे पहले वो कौन सा है यह आपको पता होना चाहिए तो यह 12 ICC World Cup है जो 2019 में हो रहा है इसके अलावा पहला जो सबसे पहला World Cup था वो 1975 में हुआ था यह कहाँ पर हो रहा है एलिम और वेल्स में इसके अलावा यह इगलेंड और वेल्स में कौन सी बार हो रहा है पाँच की बार यह आप याद रहेगा इसमें कितनी team भाग ले रही है, 10 team इसमें भाग ले रही है, ये match जो है, वो 30 मई से 14 जुन तक, 14 जुलाई तक चलेगा, कब से 30 मई से 14 जुलाई तक, इसके अलावा, ये जो match है, यानि ये world cup match है, ये round robin तकनीक पर आधारित है, अगर आप से तकनीक पूछी जाती है, कि ये जो world cup है, तो वो round robin तकनीक पर आधारित है, इसमें total match जो खेले जा रहे है, वो 48 है, match जो इसकी संक्या 48 है, team 10 है, और इसमें जो भारत की तरफ से sponsor team है, या sponsorship जिसने ली है, वो OPPO है, जब कि जो Amul, India की team है, Amul, sorry, जो Amul company है, इंडिया की, तो वो अफगानिस्तान की sponsor है, तो यह आप याद रखेगा कि भारत की sponsor कौन है, भारत को sponsor कर रहा है, OPPO, और अफगानिस्तान को कर रहा है, Amul, तो यहाँ पर यह question भी important हो जाता है, और यह भी, theme song क्या है, theme song है, stand by, ICC World Cup का, जो World Cup का sponsor है, वो कौन है, वो है, overall World Cup का sponsor है, GoDaddy, अफगानिस्तान का Amul, भारत क OPPO, और overall का GoDaddy, इसके अलावा, जो हमें पता होनाच कि, ICC के CEO कौन है, ICC के CEO है, Manu Sahani, BCCI के CEO है, Rahul Johari, BCCI के Chairman भी पता होने चेह, Chairman है, CK Khanna, और पहली बार BCCI के जो लोगपाल है, प्रत्थम लोगपाल जिनको बनाया गया है, वो है DK Gen, तो यह आप याद रखेगा, CEO Man Manu Sahani, और जो BCCI के CEO है, वो है Rahul Johari, BCCI के Chairman है, CK Khanna, और लोगपाल कौन है, DK Gen, इसके अलावा, यह तो हो गई आपकी Total World Cup की बात, यह में में अभी World Cup का Final, यह World Cup चल रहा है, यह Lots में खिला जाएगा, इसका Final, तो इसमें जो भी आगे Questions आएंगे, वो हम आगे cover कर लेंगे फिलहाल के लिए World Cup में से यह सारे Questions सा दिहान रखेगा, अब हम बात करते हैं हमारा IPL, जो IPL 2019 में हुआ है, तो यह भी IPL का भी बारवा संसकरन है, जैसे World Cup का बारवा था, यह IPL का भी बारवा संसकरन था, इसमें जो टीम थी, वो है 8, 8 टीम ने इसमें पार्टिसिपेट क और जो सबसे पहला IPL था, वो 2008 में खेला गया था, World Cup 1975 में, और IPL 2008 में, इसमें जो विजेता टीम थी, वो थी मुंबाई इंडियंस, जिसने चेन्नाई सूपर किंग्स को हराया था, और मुंबाई इंडियंस चौथी बार विजेता बनी थी, चौथी बार यह विजेता बन इसके अलाबा जो इसमें दो अवर्ड थे, बहुत जादा मेन, Purple Cap और Orange Cap यह अवर्ड पूछे जा सकते हैं, आइपिल में कि पर्पल और Orange Cap और ऑवर्ड किसको मिला है, तो Purple Cap Award उस व्यक्ति को दिया जाता है जो सबसे ज़़ विकेट लेता तो 26 विकेट लेकर इमरान ताहिर ने परपल का अवार्ड जीता, कितने विकेट लिज थे, 26 विकेट यह साउठ आफरीका के हैं और डेविड वोर्णर, इन्हों होने जो है 692 run बनाकर Orange Cup का किताब हासिल किया था तो Purple Cap इम्रान ताहिर को मिली है और डेविड वोर्णर को मिला है Orange Cup इसके अलावा आपसे पूछा जा सकते है Dream Eleven जो टीम है उसके Brand Ambassador को हौन है उसके Brand Ambassador है MS Dhoni और Man of the Match जो IPL में Declare किया गया है वो है Jaspreet Bumbra Sponsor IPL की Vivo जैसे हमने World Cup का देखा World Cup का Overall Sponsor तो GoDaddy है India का OPPO है और Afghanistan का Amul है और IPL में जो Sponsor था वो है हमारा Vivo इसके अलावा आपसे कुछ और questions पूछे चासकते हैं IPL में जो सबसे महेंगे खिलाड़ी हैं वो कौन थे वो थे जैदेव उनादकट और वरुन चक्रवर्ती है दोनों ही 8.4 करोड इनका मतला प्राइस था 8.4 करोड़ों में इनका खरीदा गया था कौन-कौन जैदेव उनादकट और वरुन चक्रवर्ती इसके अलावा जो इसका फाइनल मैच आप से पूचा जा सकते हैं कि फाइनल मैच IPL का कहां खेला गया था तो वो राजीव गांधी इंटरनेशनल क्रिकेट स्टेडियम में खेला गया था और ये भी एकक्वेशन बनता है कि एक पारी में सबसे ज़्यादा रंग किसने बनाए थे कौन सा खिलाडी था जिसने एक पारी में सबसे ज़्यादा रंग बनाए थे वो थे जोनी बेस्टो तो ये याद रखेगा कौन? जोनी बेस्टो और सबसे तेज अर्धिशतक बनाने वाले खिलाड़ी थे हार्धिक पांडया सबसे तेज अर्धिशा तक बनाने वाले थे हार्धिक पांडया और यह याद रखेगा इन्होंने सत्रा बॉल्स में सत्रा बॉल्स में इन्होंने अर्धिशा तक बनाया था ठीक है तो सबसे तेज अर्धिशा तक बनाने वाले कौन थे हार्दिक पान लिया इसके अलाबा जो सबसे ज्यादा मूल्यवान या most valuable player का आवर्ड किसको मिला है most valuable player IPL में मिला है आंद्रे रसेल को ये west indies की खिलाड़ी है आंद्रे रसेल ये valuable player of the most valuable player का आवर्ड मिला है इसके लाबा emerging player मिला है शुभम गिल को किसको मिला है emerging player शुभम गिल को IPL में fair play award एक और अवर्ड है fair play award ये मिला है sunrisers हैदराबाद को तो ये हमने कुछ IPL से related जो questions पूछे जा सकते हैं वो points देखे कि सबसे तेज़र दिशता किसने बनाया आर्दिक पांडिया ने और जो emerging player है वो शुभम गिल है fair play award मिला है sunrisers हैदराबाद को और एक पारी में जो सबसे जादा रन बनाये है वो जौनी बेस्टो ने बनाया फाइनल मैच ये सारी चीज़े हो गई कितने टीम्स ने पार्टिसिपेट लिया IPL सबसे पहला कब खेला गया था 2008 में Mumbai Indians इसकी विजेता रही चेन नहीं सूपर केंग्स को हरा कर ठीक है और चौथी बार मदला Mumbai Indians ने ये खिताब जीता है अब हम बात करते हैं अभी हम World Cup IPL की बात करी अब हम बात करते हैं ICC T20 Women World Cup 2018 की तो अगर हम इसकी बात करें तो इसकी जो captain थी जो ICC महिला World Cup T20 महिला World Cup हुआ था उसकी जो captain थी वो Harmanpreet Kaur थी जिनको जो कि पहली महिला है पहली भारतिया महिला है जिन्होंने T20 में शतक बनाया है तो ये आप यादर कि आपसे पूछा जा सकता है कि T20 में शतक बनाने वाली पहली भारतिया महिला कौन है तो वो है आपका Harmanpreet Kaur इसके अलाबा ये जो T20 World Cup हुआ था वो उसका होस्ट कौन था मेजबान कंट्री जो थी वो वेस्ट इंडीस थी इसमें 10 टीमों ने भाग लिया था जैसे कि हमारा World Cup में 10 टीमों ने भाग लिया था और विजेता इसमें Australia बनी थी England को हरा कर तो ये आप याद रखेगा Australia ने इसको जीता था England को हरा कर Player of the Series रही कौन थी Elisa Jean Halley जो T20 World Cup था उसमें Player of the Series Elisa Jean Halley इसके लावस में तीन केटेगरी में अवार्ड और दिये गए थे कि एक तो Test में एक One Day में और एक T20 में तो आपसे पूछा जा सकता है कि Best तीनों में ही मतलब Test जो Match हुए है जो One Day Matches हुए है और जो T20 Matches हुए है उन तीनों में ही Best Team, Best Cricketer और Best Baller आपसे पूछा जा सकता है अलग अलग तो हम देख लेते हैं तीनों को कि Test Match की अगर हम बात क जो Best Team declare करी गई है वो है इंडिया, One Day की Best Team है वो है इंग्लैंड और T20 की है पाकिस्तान यह है Best Team अगर हम बात करें Best Cricketer की तो वो है विराट कोहली कौन है विराट कोहली और One Day में भी विराट कोहली है और T20 में कौन है बाबर आजम जो की पाकिस्तान के Cricketer है तो यह आप प्याद रखेगा कि जो Best है टीम कौन सी है और Best Cricketer कौन सा है इसके अलावा One Day के लिए जो Best Baller है वो है जस्प्रीत बुम्रा और T20 के लिए Best Baller है राशिद खान कौन है राशिद खान तो यह आपको दिमाग में रखने है जो इनको Best Awards मिले है इसके अलावा गर हम ICC Awards की बात करें तो ICC Awards दिया गया है देखिए सबसे जादा जो Award मिले है ICC की तरफ से वो Virat Kohli को मिले है जो की है Test Player चाहे वो Test Player हो या One Day Player हो या Cricketer of the Year हो और एक Wisden पत्रिका के द्वारा Leading Cricketer of the Year हो तो इस सारे ही Awards किसको मिले है यह मिले है विराट Kohli को और विराट Kohli सबसे कम मैचों में 10-11,000 रन बनाने वाले पहले बल्लेबाज है तो यह आप याद रखेगा कि बन गए है विराट Kohli जो है वो सबसे कम मैचों में 11,000 रन बनाने वाले बल्लेबाज बन गए है और इनको यह सभी Awards मिले हैं इसके अलावा T20 ICC की तरफ से कुछ और Awards दिये गा है T20 Player of the Year T20 Player of the Year यह जो Award मिला है वो मिला है Aaron Finch को Aaron Finch को इसके लावा Emerging Player of the Year मिला है रिशब बन्त को देखिए IPL में Emerging Player अलग था वो था शुभम गिल यहाँ पर जो है वो है रिशब बन्त ICC की तरफ से और एक है Empire of the Year Empire of the Year मिला है कुमार धर्मसेना जो की Empire यह हैं आपके श्रिलंका के तो Empire of the Year कुमार धर्मसेना को तो यह कुछ important awards होगे इसके अलावा जो स्मृती मंधाना है उनको भी सर्वश्रेष्ट महिला क्रिकेटर ऑफ दा यार इसके अलावा उनको भी 2-3 awards मिले है कि सर्वश्रेष्ट महिला क्रिकेटर ऑफ दा यार और सर्वश्रेष्ट वंडे जो बनाने वाली जो महिला है भारतिया महिला वो है हर्मनप्रीत कॉर और सबसे ज्यादा वंडे मैचस खेलने वाली जो महिला है वो है मिथाली राज ये भी याद रखिएगा कि जो वंडे मैचस खेलने वाली विश्विकी पहली महिला है वो कौन है मिथाली राज और T20 में श को र blender गोजीते हैं रन जी ट्रोफी और विदर्बने रेस्ट आफ इंडिया को राकर क्योंकि रन जी केलता है तो दोनों और इरान ये जीती है किसने जीती है विदरवने ये दूसरी बार जीती है इसके अलावा एक सयद मुश्ताकली ट्रोफी है ये जीती है करनाटक ने महराश्ट्रु को हराकर इसके अलावा जो ICC के दौरा fans movement of the year declare किया गया है वो जब under 19 world cup में इंडिया की जीत हुई थी तो उस movement को उन्होंने fans movement of the year declare किया है इसके लावा भारत ने ICC test championship भी जीता है और ये लगातार तीसरी बार जीता है ये आप याद रखेंगे जो test championship है वो भी भारत नहीं जीता है तो ये कुछ important questions थे जो हमें याद रखने है और ये भी आपको पता होगा जो महिला cricket team है उसके जो coach है वो कौन है वो अभी बने है वो है W.V.Raman तो और hockey के भी आपको आगे बदाएंगे वो Graham Reid है तो ये कुछ important questions थे world cup से IPL से और T20 से जो आपको ध्यान रखने है अभी हम आप के लिए आगे कुछ और वीडियो लेकर आने वाले हैं जिसमें हम और भी important questions sports वाले पार्ट से cover करवाएंगे तब तक के लिए आप ज्यादर ज्यादर हमारी वीडियो को like कीजिए, share कीजिए और हमारे चैनल को subscribe कीजिए